नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में navratri ka mahatv सबसे अधिक होता है। नौ दिनों का ये पर्व शक्ति के पर्व के तौर पर जाना जाता है। कहा जाता है कि navratri में maa durga धरती पर प्रकट होती है और अपने भक्तों को आशीर्वाद प्रदान करती है। इसीलिए navratri में पूरे भक्ति भाव से माता रानी की पूजा आराधना करे। जो व्यक्ति navratri में व्रत तथा उपवास करता है, उसे मां की विशेष कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, navratri में हम maa durga को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय करते हैं, लेकिन हमारे शास्त्रों में ऐसे कार्यों का वर्णन किया गया है जो navratri के दिन किसी भी मनुष्य को नहीं करने चाहिए। जो भी व्यक्ति ये कार्य navratri में करता है, maa durga उससे नाराज हो जाती है और वह व्यक्ति मां की कृपा को कभी प्राप्त नहीं कर पाता है। आइए जान लेते हैं navratri में कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। सबसे पहला कार्य है, navratri में किसी भी मनुष्य को अपने बाल, नाखून आदि काटने नहीं चाहिए। इसीलिए navratri आने से पहले ही ये कार्य कर ले। दूसरा कार्य है, तामसिक भोजन का सेवन ना करे। navratri एक पवित्र उत्सव है। navratri के ये नौ दिन मनुष्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इन नौ दिनों में भूल से भी मांस तथा मदिरा का सेवन ना करे, अर्थात पशु पक्षियों का मांस नहीं खाना चाहिए और शराब का सेवन भी नहीं करना चाहिए। तीसरा कार्य है स्त्रियों का अपमान। दोस्तों, प्रत्येक स्त्री में maa durga का ही अंश होता है। इसीलिए navratri में किसी स्त्री का अपमान करना maa durga का अपमान करने के बराबर माना जाता है। इसीलिए ऐसी भूल कभी ना करे। navratri में स्त्रियों को अपशब्द भूल से भी ना कहे और गलती से भी उनके ऊपर हाथ ना उठाए, अन्यथा माता दुर्गा आपसे नाराज हो जाएंगी। चौथा कार्य है शारीरिक संबंध। दोस्तों, navratri के नौ दिन अत्यंत पवित्र होते हैं। इन दिनों में मन के साथ तन को भी पवित्र रखकर मां की पूजा करनी चाहिए। इसीलिए navratri में किसी भी स्त्री और पुरुष को शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए। शारीरिक संबंध बनाकर मां के दर्शन करने से मां रुष्ट हो जाती है। पांचवा कार्य है घर को खाली ना छोड़े। navratri के दौरान घर में कलश स्थापना की जाती है, इसीलिए घर को कभी खाली नहीं छोड़ना चाहिए, अन्यथा माता रानी आपसे नाराज हो जाएंगी। छठी बात है चमड़े की चीजें ना पहने। navratri में चमड़े की चीजों को पहनना नहीं चाहिए। ये चीजें निष्पाप पशुओं को मारकर बनाई जाती है, जो maa durga को बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
सातवीं बात है, navratri में देर तक सोना नहीं चाहिए और दिन में सोना भी वर्जित माना गया है। navratri में जो देर तक सोते हैं, स्नान नहीं करते हैं, वे माँ की कृपा से वंचित रह जाते हैं। तो दोस्तों, इसीलिए माँ की कृपा पाने के लिए आप भी navratri में ये सात काम भूल से भी न करें। अगर यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और comment में जय maa durga अवश्य लिखें। आप सभी का धन्यवाद।